हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से Infosys की, जिसने सभी अहम लेवल ब्रेक कर दिए हैं और पाँच साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट इस स्टॉक के अंदर दिखाई दी है। तो अब देखिए किस टाइप का चार्ट पैटर्न है। देखिए सबसे पहले स्टॉक इस लाइन के सहारे ऊपर जा रहा था और एक अच्छा ट्रेंड इसके अंदर बना हुआ था, और जैसे ही इस लाइन को इसने यहाँ पर ब्रेक किया तो आप देख सकते हैं स्टॉक इस लाइन के ऊपर जो है रेजिस्टेंस फेस करता हुआ नजर आया। नीचे के लेवल से ऊपर जरूर गया, बट यहाँ पर जो है इसको क्रॉस नहीं कर पाया और इसके नीचे स्टॉक बना। और उसके बाद देखिए स्टॉक जब नीचे की तरफ आया तो यहाँ पर इस वाली लाइन को भी इसने ब्रेक कर दिया। पहला सपोर्ट लेवल इसको ब्रेक किया, ऊपर आने से इस वाले सपोर्ट लेवल को भी इसने ब्रेक कर दिया। यहाँ पर ब्रेक करने से क्या हुआ कि स्टॉक जो है और नीचे जाता हुआ नजर आया और इसका जो रेंज थी वो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस टाइप से बनती हुई नजर आई। नीचे के लेवल जब इसने ब्रेक किए तो देखिए इस टाइप का चार्ट पैटर्न इसके अंदर बनता हुआ नजर आया और स्टॉक इस चैनल के अंदर काफ़ी कैंडल्स आप देख सकते हैं बनती हुई नजर आई। ऊपर के लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, नीचे सपोर्ट भी ले रहा था, बट आज जो है इस चैनल को भी इसने यहाँ पर ब्रेक, ब्रेक डाउन कर दिया है। इस चैनल का जो सपोर्ट था उसको भी ब्रेक कर दिया है। 28 के आसपास की आरएसआई है, काफ़ी वीक नज़र आती है। इसके बाद देखिए जो वीकली चार्ट है उसके ऊपर R S I thirty one point eight की है, यहाँ पर भी काफ़ी वीक नज़र आता है। जो इसका नेक्स्ट सपोर्ट लेवल जो निकल कर आ रहा है वो है तेरह सौ बीस रुपये के आसपास का, कि स्टॉक जो है यहाँ से तेरह सौ बीस रुपये तक भी नीचे जाता हुआ नज़र आ सकता है, जो कि लेवल बनते हैं लगभग यहाँ के। अगर हम थोड़ा और डाउन करके देखें इसे तो तेरह सौ बीस रुपये के आसपास के बिल्कुल क्लियर है कि यहाँ पर स्टॉक जो है फिसलता हुआ नज़र आ सकता है और यहाँ पर स्टॉक जो है जाता हुआ नज़र आ सकता है। तो ये जो ब्रेक हुए हैं, सबसे पहले ऊपर का लेवल और इसके बाद ये वाला लेवल और इसके बाद इस वाले लेवल को भी इसने जब ब्रेक किया तो स्टॉक अब इस लेवल तक पहुंचता हुआ नज़र आ रहा है। तेरह सौ बीस के ऊपर एक अहम सपोर्ट बनती है, अगर उसको ब्रेक करता है तो फिर साढ़े बारह सौ रुपये तक भी स्टॉक जो है फिसलता हुआ नज़र आ सकता है। तो साढ़े बारह सौ और तेरह सौ बीस इसके बीच का जो जोन है काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है उसके अंदर, तो बिल्कुल वहाँ तक स्टॉक जो है फिसलता हुआ नजर आ सकता है। अगर आप इसके अंदर किसी भी टाइप की ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो लेवल्स को बिल्कुल नोट करके रखिए, क्योंकि जब सपोर्ट टूटता है तो उसके बाद नए सपोर्ट ज़रूर देखने चाहिए कि कहाँ पर ये नेक्स्ट सपोर्ट ले सकता है। बीच में कोई भी ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट नहीं करनी चाहिए। सपोर्ट लेवल के आसपास जब पहुँचे उसके बाद ही उसके कंसोलिडेट होने के बाद या गिरावट रुकने के बाद ही उसके अंदर कोई पैसा लगाना चाहिए। तो चार्ट स्ट्रक्चर कमज़ोर है और डाउन ट्रेंड थोड़ा सा नज़र आ रहा है इसके अंदर अब, और सभी अहम सपोर्ट जो इसने ब्रेक किए हैं आने वाले टाइम में वो एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेंगे, तो इनके ऊपर बिल्कुल नज़र रखिए। अच्छा स्टॉक है, गिरावट में जहाँ रुके उसके बाद ही इसे ऐड कीजिए, पोर्टफोलियो में रखिए, टाइम दीजिए, पेशेंस रखिए, होल्डिंग पीरियड बढ़ाइए, अच्छा पैसा बना के दे सकता है। Thank you, धन्यवाद।